हेलो हाय नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Magnet Brains पे। मेरा नाम आशीष कपिलेश और आज हम बात करेंगे heat transfer objective ii. देखिए भाई, objective ii के बारे में पहले भी थोड़ा बहुत आइडिया दे चुका हूं कि objective ii में जो क्वेश्चंस आपके पास आएंगे वो एमसीक्यू टाइप के है, लेकिन <laughs> यहां पे आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि हो सकता है एक से ज्यादा ऑप्शंस भी करेक्ट हो जाए। ठीक है, तो भाई सोच समझ के कदम कर उठाएंगे यहाँ पे, और अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले चारों ऑप्शन जरूर चेक करेंगे। ठीक है, तो पेन और पेपर लेके तैयार हो जाओ, बिकॉज आने वाला है पहला सवाल, और सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन के ऊपर। <laughs> चलो ठीक है, बैकग्राउंड म्यूजिक देने वाला कोई भी नहीं है यहाँ पे। सो भाई यहाँ पे one end of a metal rod is dipped in a boiling water and the other end is dipped in the melting ice. भैया रॉड को आप जो एक एंड है आपने उसको बॉइलिंग वाटर में डिप किया है और दूसरे एंड को मेल्टिंग आइस में डिप कर दिया है। तो भाई इसमें पूछ रहा है कि क्या सारे part, all parts of the rod are in the thermal equilibrium with each other. We can assign a temperature difference to the rod. We can assign a temperature to the rod after steady state is reached and the state of the rod does not change after the steady state is reached. तो भाई तुम्हारे हिसाब से क्या बात सही रहेगी इस स्टेटमेंट के लिए? भाई क्योंकि सिचुएशन आपके आंखों के सामने रख दी गई है, आपको बता दिया गया है कि क्या होने वाला है। मैं एक डायग्राम बना देता हूं, एक रफ सा डायग्राम जिससे थोड़ा सा समझ आएगा। यहां पे ये रॉड है हमारे पास, इस रॉड को आप देखें तो दो अलग-अलग पार्ट पे रखा गया है। ये बॉइलिंग वाटर है यानी कि ये 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे सेट है, ये मेल्टिंग आइस है यानी कि 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे सेट है। ये रही हमारी वो रॉड जिसको कि हमने मेंटेन करके रखा हुआ है। अब क्या होगा, एक पार्ट तो इसका बॉइलिंग वाटर में है जो कि 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे होता है, ठीक है, और एक पार्ट मेल्टिंग आइस पे है जो कि 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे होता है। तो भाई यहां पे वो कह रहा है कि all the parts of the rod are in thermal equilibrium with each other. देखिए साहब, all the parts are in thermal equilibrium with each other का कहने का मतलब है कि पूरे रॉड का टेम्परेचर एक ही होगा। क्या मतलब? कंप्लीट रॉड का टेम्परेचर सेम होगा, एक ही टेम्परेचर होगा। तुम्हारे हिसाब से सही बात है क्या? बोलो, क्या तुम लोग सहमत हो इस बात से? कंप्लीट रॉड का एक ही टेम्परेचर होगा, तुम लोग सहमत हो इस बात से? अरे तुम लोग सहमत हो गया कि कंप्लीट रॉड है उसका एक ही टेम्परेचर होगा? मैं तो सहमत नहीं हूं भैया, क्योंकि मैं जानता हूं कि स्टेडी स्टेट आते ही कहानी बदल जाती है। कुछ समय ऐसा रखने के बाद, कुछ समय के बाद एक स्टेट आता है जिसको स्टेडी स्टेट कहते हैं, जिसमें रॉड की हालत कुछ इस प्रकार से होती है।
जिसमें रॉड की जो हालत होती है वो कुछ इस प्रकार से होती है कि ये वाला पार्ट अगर 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे है और ये वाला पार्ट अगर 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे है तो हो सकता है बीच में कोई पार्ट अलग अलग टेम्परेचर पे भी हो। हो सकता है ये वाला पार्ट आपका 80 डिग्री सेंटीग्रेड पे हो, हो सकता है ये वाला पार्ट आपका 60 डिग्री सेंटीग्रेड पे हो, हो सकता है ये 40 डिग्री सेंटीग्रेड पे हो। ये स्टेडी स्टेट की कहानी भैया। तो अगर आप सोचो कि थर्मल इक्विलिब्रियम में है विद ईच अदर, तो थर्मल इक्विलिब्रियम का मतलब अगर यहाँ पे 80 है तो यहाँ पे भी 80 होना चाहिए था, यहाँ पे भी 80 होना चाहिए था। ऐसी बातें होती है क्या? थर्मल इक्विलिब्रियम का मतलब क्या है कि साहब अगर यहाँ का टेम्परेचर 80 डिग्री सेंटीग्रेड का है तो इधर भी 80 डिग्री सेंटीग्रेड होगा और इस तरफ भी 80 डिग्री सेंटीग्रेड ही होगा। तो ये बात तो गलत बोल रहा है ना, ये गलत बात बोल रहे हैं ऐसी। तो कंप्लीट रॉड का एक ही टेम्परेचर थोड़ी हो सकता है सर। स्टेडी स्टेट में अलग अलग जगहों पे टेम्परेचर फिक्स हो चुका है, अब समय के साथ इस टेम्परेचर में कोई बदलाव नहीं आएगा। हाँ, यहाँ पे सबसे ज्यादा टेम्परेचर, फिर उससे कम यहाँ पे, उससे कम यहाँ पे, उससे कम आगे, ऐसे चलती जाएगी कहानी। मैं अगर पूरा बनाऊँ इसको 20 डिग्री के सेंटीग्रेड के टेम्परेचर डिफरेंस के हिसाब से तो बताओ भाई ऐसे बनेगा, आगे आएगा यहाँ पे 20 डिग्री सेंटीग्रेड और फिर आएगा यहाँ पे 0 डिग्री सेंटीग्रेड। तो ऐसी कहानी बनने वाली है भाई ये सामने। ऐसे टेम्परेचर डिफरेंस डिफाइन हो रहे हैं, यहाँ पे 80 ही रहेगा, यहाँ पे 60 रहेगा, यहाँ पे 40 रहेगा, यहाँ पे 20 ही रहेगा, कुछ भी कर लो तुम लोग। टेम्परेचर जो है टाइम के साथ वेरी नहीं कर रहा, टाइम के साथ इसका एडजस्टमेंट कोई नहीं होगा, ठीक है। We can assign a temperature to the rod, फिर से वही बात होगी, अरे भैया पूरे रॉड को एक टेम्परेचर असाइन नहीं कर सकते हम लोग। वो बोलता है we can assign a temperature to the rod after the steady state is, ये लो स्टेडी स्टेट में कोई एक टेम्परेचर असाइन कर पाए हो रॉड को? नहीं सर। नॉन यूनिफॉर्म यहाँ पे जो टेम्परेचर का डिस्ट्रीब्यूशन है वो नॉन यूनिफॉर्म टाइप का, मतलब एक जगह टेम्परेचर कुछ और, एक जगह कुछ और, एक जगह कुछ और। तो ये भी गलत बात है कि you can assign a temperature to the rod after steady state, ये बिल्कुल गलत बात है। और फाइनल आंसर बोलता है the state of the rod does not changes after the steady state is. हाँ, ये सहमत हूँ इस बात से कि रॉड का स्टेट चेंज नहीं होगा। भैया मेल्ट मेल्ट तो नहीं हो गया कहीं रॉड, कहीं <laughs> मेल्टिंग तो नहीं होगी, तो रॉड का जो स्टेट है वो चेंज नहीं होने वाला। स्टेडी स्टेट में ये 80 डिग्री पे है, ये 60 पे है, ये 40 पे है, ये 20 पे है, ये फिक्स है, इसमें स्टेट में कोई चेंजेस नहीं आने वाले। ये मत सोच लेना कि सब यहाँ पे ज्यादा मेल्टिंग मुल्टिंग हो जाएगी, नहीं, यहाँ पे, यहाँ पे आपने आइस में क्यों रखा है, बराबर टेम्परेचर यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट हो चुका है अब। तो बेसिकली यहाँ पे जब स्टेडी स्टेट आता है तो नॉन यूनिफॉर्म टेम्परेचर यहाँ पे सेट हो जाता है, लेकिन उसकी भी खासियत है कि अब इसमें कोई बदलाव नहीं होगा। तो ये भी मत बोलना कि सर यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन हो गया टेम्परेचर का। यूनिफॉर्म मतलब कि यहाँ पे 80 है तो ये भी 80, ये भी 80, ये भी 80, नहीं नहीं, ये 60 है तो ये भी 60, ये भी 60, ये भी 60, ना ना ऐसा नहीं। एक जगह 100 सेट हो चुका है, एक जगह 80 सेट हो चुका है, एक जगह 60 सेट हो चुका है, एक जगह 40 सेट हो चुका है। नॉन यूनिफॉर्म है लेकिन फिक्स्ड है ये। मेरी बात समझ रहे होंगे। तो पहला पार्ट क्यों गलत बोला, क्योंकि सर ये थर्मल इक्विलिब्रियम में नहीं है। थर्मल इक्विलिब्रियम मतलब एक दूसरे के साथ टेम्परेचर सेम होता, गलत बात है।
We can assign a temperature to the rod. पूरी रॉड को आप सोचो कि सर मैं बोल दूँ थीटा टेम्परेचर पे, तो ऐसा नहीं होता। रॉड के अलग-अलग सेक्शंस जो हैं अलग-अलग टेम्परेचर पे है। यहाँ पे पूरी रॉड को थीटा डिफाइन करो तो ऐसा नहीं होता है। रॉड के अलग-अलग पार्ट आप देख रहे हो अलग-अलग टेम्परेचर पे है। We can assign a temperature to the rod, गलत बात है sir. We can assign a temperature to the rod after steady state. अरे स्टेडी स्टेट के बाद तो ये कहानी बनती है। स्टेडी स्टेट के बाद कोई एक टेम्परेचर थोड़ी रॉड का, हजार हर पॉइंट पे अलग-अलग टेम्परेचर देखने को मिल रहा है मुझे। The steady state of, the state of the rod does not change after the steady state. हाँ सर ये सही है। स्टेडी स्टेट आ गया ना, ये 100 पे, ये 80 पे, ये 60 पे, ये 40 पे, 20 पे और वो 0 पे। स्टेट में कोई चेंज नहीं होगा, स्टेट वही रहेगा आपके इसमें। तो भाई ये आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कंप्लीट हो गया है। छाप लो जल्दी से, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। छाप लिया सभी ने? अरे समझ रहे हो ना बात को, मैं कहना क्या चाह रहा हूं, मेरी भावनाओं को समझो। ऑलराइट, चलिए भाई क्वेश्चन नंबर 1 कंप्लीट हो चुका है। अब आगे बढ़ते हैं टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। सवाल कहता है कि एक ब्लैक बॉडी जो है वो क्या नहीं करती, रेडिएशन एमिट नहीं करती, रेडिएशन को एब्जॉर्ब नहीं करती, रिफ्लेक्ट नहीं करती या रिफ्रैक्ट नहीं करती। तो देखिए भाई कहानी ऐसी है कि अगर किसी बॉडी के ऊपर, किसी बॉडी के ऊपर अगर आपने रेडिएशंस को एमिट किया, मान लो ये रेडिएशन आ रही है यहाँ पे, बढ़िया झक्कास से रेडिएशन गिरी, तो ये रिफ्लेक्ट होती है, एब्जॉर्ब हो जाती है और ट्रांसमिट भी होती है फर्दर। तो बेसिकली क्या हो रहा है यहाँ पे, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे एक होती है रिफ्लेक्शन, ठीक है, एक होता है यहाँ पे एब्जॉर्प्शन और एक होता है यहाँ पे ट्रांसमिशन, जिसको कि रिफ्रैक्शन भी आप कहते हो। ब्लैक बॉडी के केस में, ब्लैक बॉडी के केस में एक ब्लैक बॉडी एक ऐसी बॉडी होती है जिसका 100% एब्जॉर्प्शन है। स्पेलिंग वगैरह देख लेना यार, ठीक है। एक ऐसी बॉडी जिसका 100% एब्जॉर्प्शन है, यानी कि किसी भी ब्लैक बॉडी के ऊपर अगर आपने रेडिएशन इंसिडेंट करे, किसी भी ब्लैक बॉडी के ऊपर आपने रेडिएशंस को इंसिडेंट किया, ये हमारे पास बीबी है, बीबी वो वाला नहीं जो तुम सोच रहे हो, ब्लैक बॉडी है, और इस ब्लैक बॉडी के ऊपर अगर मान लीजिए मैंने रेडिएशंस को इंसिडेंट कराया, मान लो कुछ भी अमाउंट ऑफ रेडिएशंस गिरे, मान लो 20 रेडिएशंस इस पे मैंने फेंके, तो ये 20 के 20 रेडिएशंस को ही क्या कर लेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा। 20 के 20 रेडिएशंस को एब्जॉर्ब कर लेगा। ये है ब्लैक बॉडी। तो एक ब्लैक बॉडी एक ऐसी बॉडी है जो कि <clears throat> क्या करती है, जितने रेडिएशन दोगे वो सबको एब्जॉर्ब कर लेता है सर। ऐसी बॉडी जो कि एब्जॉर्ब कर लेता है। तो अब ब्लैक बॉडी डज नॉट, भैया क्या नहीं कर सकता सर, रिफ्लेक्ट नहीं कर सकता, रिफ्रैक्ट भी नहीं कर सकता, क्योंकि वो एब्जॉर्ब कर लेता है, है ना भाई। देखो ऐसा है कि तुम एक टेबल पे बैठे हो जहाँ पे खाने की टेंडेंसी कैसी है कि खाना आता जाएगा, तुमने जितना खाया ठीक है, तुम्हारा पेट भरेगा तो आगे जाएगा, समझना बात को, ठीक है।
तुम एक ऐसे टेबल पर बैठे हो यहाँ पे कि इधर से खाना आ रहा है, पहले तुम खाओगे, तुम्हारा पेट भर गया तो फिर खाना आगे पहुँच जाएगा, ठीक है। अब हुआ यूँ कि तुम बैठे हो भाई तीन चार दिन से भूखे बैठे हम लोग तो, है ना भाई, हम तीन चार दिन से भूखे बैठे, खाना आया वहाँ से, खाना आएगा, तुम खाते जा रहे हो, खाते जा रहे हो, खाते जा रहे हो, भाई जब तक तुम खाना खाओगे ये खाना आगे नहीं पहुँच पाएगा। तो वही बात है, ब्लैक बॉडी जो है ऐसी भूखी है कि इसको जितने रेडिएशंस दोगे सब खा जाते हैं। भाई जब सब कुछ ही खा लिए तो आगे क्या जाएगा, तो रिफ्लेक्शन नहीं हो सकता, वापस जाएगा, वापस कब भेजोगे जब तुम्हारा पेट भरे कुछ तो हो, वो भी नहीं हो सकता, सर रिफ्लेक्शन भी नहीं हो सकता। तो एक ऐसी बॉडी, एक ऐसी बॉडी जो कि जितना मिलेगा सबको खा जाएगा, <laughs> तो ये ब्लैक बॉडी कहलाती है। तो इसका एब्जॉर्प्शन 100% होता है भाई, ब्लैक बॉडी का एब्जॉर्प्शन 100% होता है। कुछ एग्जांपल होते हैं जैसे लैम्प ब्लैक वगैरह, ये सब एग्जांपल्स है। आइडियली कोई भी ब्लैक बॉडी एग्जिस्ट नहीं, सॉरी प्रैक्टिकली कोई भी ऐसी ब्लैक बॉडी एग्जिस्ट नहीं करती है, प्रैक्टिकली ऐसी कोई बॉडी एग्जिस्ट नहीं करता जिसका 100% एब्जॉर्प्शन हो। 100% एब्जॉर्प्शन वाली कोई बॉडी असली में नहीं है, सिर्फ इमेजिन करना पड़ता है कि हाँ ऐसी कोई बॉडी होती है, क्योंकि कहीं ना कहीं किसी ना किसी बॉडी का ये 100% नहीं होता, 98% हो जाएगा, 99% भी हो जाएगा, लेकिन 100% नहीं हो सकता ये चीज, ठीक है। ये तो बताया भी था तुम्हें भाई। <clears throat> ब्लैक बॉडी खाती भी है और एमिट भी करती है, ये बात आपको बताया था। कोई भी बॉडी हो, भले कोई सी भी बॉडी हो, अगर वो एब्जॉर्ब कर रही है तो वो एमिट भी करती है। तो यहाँ पे ब्लैक बॉडी एमिट भी करती है रेडिएशन को, एब्जॉर्ब भी करती है रेडिएशन को। क्या नहीं कर सकती? रिफ्लेक्ट नहीं कर सकती या फिर रिफ्रैक्ट नहीं कर सकती। इसको ब्लैक बॉडी रेडिएशन भी कहते हैं भैया। ये जो रेडिएशन एमिट करती है इसको ब्लैक बॉडी रेडिएशंस कहते हैं, ठीक है। This emit radiations, this emits radiation, और इसको क्या बोलोगे? ब्लैक बॉडी रेडिएशन बोलोगे। तो इसको क्या बोला जाएगा बेटा जी? इसको बोला जाएगा साहब ब्लैक बॉडी रेडिएशन। तो एक ब्लैक बॉडी क्या करेगी? एब्जॉर्ब करेगी, 100% एब्जॉर्ब कर लेती है, जितना रेडिएशन फेंकोगे सारा का सारा खा जाएगी। उसके अलावा ये एमिट भी करती है रेडिएशन, क्योंकि हर बॉडी की टेंडेंसी की वो रेडिएशन को एब्जॉर्ब भी करता है तो वो एमिट भी करता है। तो ब्लैक बॉडी ने भी रेडिएशंस को एमिट करा, और जो रेडिएशंस ब्लैक बॉडी एमिट करती है उनको एक नाम दिया जाता है ब्लैक बॉडी रेडिएशंस। कहीं ना कहीं सुना हो आप लोगों ने तो, है ना। तो बस इतनी सी बात है क्वेश्चन नंबर टू में, छाप लो जल्दी से, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। कर लिया नोट सभी ने? बढ़े आगे। क्वेश्चन नंबर टू के बाद क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में बोला है in summer mild wind is often found on the shore of a calm river. एक शांत नदी के किनारे, सागर किनारे नहीं, सागर नहीं, नदी के किनारे आप देखना गर्मियों में ना एक हल्की मध्यम मध्यम सी हवा फील होती है। कभी गर्मियों में नदी किनारे जाके बैठो, बड़ा अच्छा फील होता है, ठंडी ठंडी सी हवा आती है। तो वो पूछ रहे हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है, मतलब वो क्या ऐसा हो रहा है कि नदी की तरफ से तुम्हें एक ठंडी ठंडी सी हवा फील होती है, एकदम धीमी धीमी सी, ऐसा नहीं कि वो एकदम तूफान ही आ गया बिल्कुल, ठीक है, तूफान नहीं, सिर्फ धीमी धीमी से हवा आती है। तो वो क्यों आ रही, ये इसका वजह जानना चाहते हैं। तो I think तुम समझदार हो, समझते हो बातों को, एक बार विचार कर लो, फिर मैं बताता हूं क्या आंसर बनेगा इसका। किया विचार कुछ इस पे, क्या बन सकते बातें? देखो सीधी सी बातें हैं, तुम भी समझदार हो, हम भी समझदार हैं, और हम दोनों समझदार ये बात बहुत अच्छे से जानते हैं कि समर में, इन समर, सीधी सी बात है, अगर तुम किनारे की बात करो तो जो जमीन, जो जमीन किनारे पे है, है ना, मतलब सब सीधी सी बात है भाई, इस नदी की बात हो रही है, तो नदी के किनारे जो है वो जो जमीन है वो ज्यादा गर्म होती है as compare to the, as compare to the water in the river, ठीक है। अब गर्म जमीन होने की वजह से क्या होता है, तुम खुद सोचो कि कहानी कुछ इस प्रकार से बना देता हूं मैं कि इधर बना दिया पानी पानी पानी, है ना, ये पूरी नदी है और यहां पे ये जमीन है भाई, है ना, यहां से जमीन शुरू हो जाती है। This is the part of the land, this is the part of the river. अब आप समझदार हैं, खुद सोचिए कि दोनों के सरफेस के पास में एयर है, दोनों के सरफेस पे यहां पे एयर है, तो जो एयर इधर होगी, जो एयर यहां पे होगी वो गर्म होगी, या जो एयर यहां पे है वो गर्म होगी? सर जमीन जो है वो कंपैरेटिवली ज्यादा गर्म होती है as compare to the water. Water की टेंडेंसी क्या है कि उसको गर्म होने में टाइम लगता है, लेकिन जहां पे अगर हम लैंड की बात करें तो लैंड बहुत जल्दी गर्म हो जाती है। तो क्या होता है ना कि भाई गर्मियों के टाइम पे जमीन बहुत जल्दी गर्म हो जाती है, पानी को थोड़ा गर्म होने में टाइम लगता है, तो ये जल्दी से गर्म हो गई, तो ये बन गई हॉट एयर, यहां पे बन गया कोल्ड एयर। तो एक तरफ बन जाता है हॉट एयर, एक तरफ बन गई cold air. Hot air being less dense, hot air की क्या टेंडेंसी होती है कि वो लेस डेंस है। सो इसका लिखेंगे hot air being less dense rises up and the cold air है ना। देखो भाई, जो हॉट एयर है बीइंग लेस डेंस हो गया वो ऊपर उठ जाएगा, और जो ठंडी हवा है वो कहां होगी, वहां पे पहुंच जाएगी, टेम्प द वॉइड, है ना। अब तुम समझदार हो, समझो बात को कि पिक्चर किस हिसाब से बनने वाली है। हॉट एयर गर्म है, ऊपर उठ जाएगी। हॉट एयर जैसे ऊपर उठी तो क्या होगा सर, जमीन पे जगह बन जाएगी खाली। हॉट एयर के ऊपर उठने से वहां पे जमीन पे खाली जगह बन गई। ये नदी थी और उसके अलावा यहाँ पे जमीन थी। जैसे ही हॉट एयर ऊपर गई तो हॉट एयर के ऊपर जाने से इधर बनती है खाली जगह, ये हॉट एयर ऊपर पहुंच गई, यहां पे रह गया वैक्यूम जो कि फुलफिल कौन करता है, कोल्ड एयर। तो ये कोल्ड एयर क्या करेगी बेसिकली, वो जाएगी इधर इस जगह को भरने के लिए। हॉट एयर ने क्या बोला, भैया हम तो देखो भैया लेस डेंस होने की वजह से हम तो जा रहे हैं ऊपर, लेस डेंस होने की वजह से हम तो चले गए ऊपर। अब यहाँ पे खाली जगह रहेगी, खाली जगह को भरने के लिए कौन आता है, कोल्ड एयर आती है। तो ये खाली जगह को भरने के लिए कोल्ड एयर आती है। अब सोचो इसी खाली जगह पे तुम भी खड़े हो, इसी खाली जगह पे तुम भी खड़े हो, ठीक है, इसी जगह पे तुम भी खड़े हो, तो क्या होगा भाई, मान लो तुमने सुपरमैन वाला वो केप पहना हुआ है, है ना, मान लो तुमने सुपरमैन वाला केप पहना हुआ है, और जब तुमने सुपरमैन वाला केप पहना तो क्या होगा, वो पीछे की तरफ ऐसे जाएगा उड़ता हुआ। हाँ सर बिल्कुल ऐसे ही होता है ना भाई। <laughs> तो अगर मान लो कुछ ऐसा सिचुएशन हो जाए कि तुमने सुपरमैन वाला केप पहना हुआ है, तो क्या होगा, कोल्ड एयर इधर से आएगी और बढ़िया तुम्हें एकदम हवा फील होगी मस्त वाली। तो यहाँ पे ये जो एक पार्ट बन रहा है इसको आप देखिए, एयर करंट बनता है पूरे, है ना, एयर का एक सर्कुलेशन हो रहा है। ये कोल्ड एयर यहां पे आती है, ये लैंड है, लैंड फिर से गर्म हो जाएगी, जो ठंडी एयर आई थी वो फिर से गर्म होगी, ऊपर जाएगी, ठीक है। क्या हुआ साहब, साइकिल बन रही है, एक सर्कुलेशन बन रहा है पूरा। यहां पे हॉट एयर ऊपर जाती है, ये ठंडी हवा आती है, लैंड गर्म है, ये ठंडी हवा गर्म हो जाएगी, ऊपर जाएगी, फिर से ठंडी हवा आएगी। तो एक पूरा एक साइकिल बन रहा है, एक साइकिल बन रहा है, एयर का एक करंट बन रहा है, इसको कहते हैं कन्वेक्शन करंट। भैया एक प्रोसेस पूरा क्या है, कन्वेक्शन का प्रोसेस है ये। ये पूरा जो प्रोसेस है वो असल में क्या है, कन्वेक्शन का प्रोसेस है। और इस कन्वेक्शन के प्रोसेस को एक कन्वेक्शन करंट, करंट मतलब एक पूरा फ्लो बना हुआ है। ठंडी हवा जाएगी गर्म हो जाएगी, ठंडी हवा जाएगी गर्म हो जाएगी, ठंडी हवा जाएगी गर्म होके जाएगी। तो ये एक पूरा एक साइकिल है, एक पूरा एक करंट बन चुका है यहाँ पे। करंट का हमेशा ये मतलब नहीं होता कि सर वो बिजली वाला करंट हो गया, हमेशा करंट का मतलब ये नहीं। करंट मतलब जब भी आप रिवर करंट की बात करते हो तो रिवर करंट का मतलब क्या होता है सर, नदी जब बह रही है तो वो जो पानी बहता हुआ जाता है पूरा, वो रिवर करंट कहला रहा है।
अरे रिवर करंट का ये मतलब थोड़ी होता है कि नदी में बिजली आ रही है, <laughs> है ना, इसका ये मतलब नहीं होता। तो हम समझो बात को। तो कंडक्शन बिटवीन द एयर, अरे सर कंडक्शन की बात ही नहीं हो रही सर, रेडिएशन की बातें छोड़ दो अभी थोड़ी देर के लिए। Difference in the thermal conductivity of the water and the soil, नहीं सर कंडक्टिविटी का इससे कोई लेना देना नहीं है। It is because of the convection currents, it is because of the convection current. ये कन्वेक्शन करंट होता है बेटा। कन्वेक्शन का प्रोसेस समझते हो ना, यहाँ के मॉलिक्यूल उठ के यहाँ पे आ गए, यहाँ के गर्म मॉलिक्यूल ऊपर चले गए, यहाँ के ठंडे मॉलिक्यूल यहाँ पे आ गए, यहाँ के गर्म मॉलिक्यूल ऊपर चले गए। क्या हुआ? मॉलिक्यूल ही उठ के चला जाता है। कौन सा प्रोसेस है? कन्वेक्शन है ये। मॉलिक्यूल उठ के चला जाए, this is called convection. Conduction में तो क्या होता है, बढ़िया सर अपनी जगह पे एकदम मॉलिक्यूल टाइट टाइट होते हैं और यहीं पे वाइब्रेट करते रहते हैं। कन्वेक्शन बोलता है अरे हम आजाद हैं, हम जहाँ जाना चाहें वहाँ जा सकते हैं। तो ये कन्वेक्शन का प्रोसेस है। तो कन्वेक्शन करंट ऑप्शन बी में दिख रहा है और ऑप्शन बी ही आपका सही जवाब होगा। उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आपको बढ़िया तरीके से समझ आया होगा। तो एक बार छाप लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की ओर। जल्दी से नोट करें सभी लोग। हो गया भाई क्वेश्चन नंबर थ्री कंप्लीट। चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर आपसे कह रहा है that the piece of a charcoal, कोयला है ना, and the piece of a shining steel of the same surface area, दोनों का सेम सरफेस एरिया है, they are kept for a long time in an open lawn. भाई एक खुले मैदान में बहुत देर तक उसको रख दिया। भाई खुला मैदान मतलब धूप चमकी हुई है, आपने कोयला रखा और एक तरफ एक स्टील की शाइनिंग बॉल रख दी, एक तरफ तो आपने चारकोल रखा और एक तरफ आपने स्टील की शाइनिंग बॉल को धूप में रख दिया। बहुत देर तक आपने इसको रखा धूप में। अब क्या होगा, आप जैसे ही इसको उठाओगे, आप जैसे इसको उठाओगे आप देखोगे कि भाई एक ज्यादा ही गर्म होगा, एक ज्यादा ही ठंडा होगा, ऐसा कुछ होता है। तो पूछ रहा है कि क्या पॉसिबिलिटीज हैं। The steel will absorb more heat than the charcoal, the temperature of the steel will be higher than that of the charcoal if both are picked up by the bare hand. Bare hand मतलब आपके नॉर्मल ऐसे हाथों से, ग्लव्स वगैरह मत पहन लेना, ग्लव्स नहीं पहनने, ऐसे नॉर्मली हाथ से अगर आप इसको उठाओगे the steel will be felt hotter than the charcoal. If two are picked up from the lawn and kept in a cold chamber, the charcoal will lose heat at a faster rate than the steel. भाई ये बताओ जरा क्या हो सकती है प्रोसेस। चारकोल, कोयला, स्टील की बॉल, दोनों को धूप में रखा, बहुत देर तक धूप में रखता है ना, बहुत देर तक धूप में रखने के बाद क्या होता है कि हम उसको देख रहे हैं कि क्या हो सकता है यहाँ पे। तो स्टील जो है ज्यादा हीट एब्जॉर्ब कर लेगा then charcoal, temperature of the steel will be higher than that of the charcoal. देखिए साहब ये सारी चीजें ना डिपेंड करते हैं उनकी प्रॉपर्टीज पे, उसकी थर्मल कंडक्टिविटी वगैरह वो सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। क्या है कि उसके बारे में हमें कुछ पता ही नहीं अभी।
तो ये सब बोलना कि स्टील जो है ज्यादा हीट एब्जॉर्ब करेगा, वो सारी चीजें अभी हम कह नहीं सकते इसके बारे में। लेकिन एक चीज है जो मैंने देखी कि अगर कोयले को और स्टील की जो बॉल है, दोनों का एरिया सेम है, दोनों का सेम सेम शेप लेके चलिए, ठीक है, सेम सरफेस एरिया दोनों का है। अगर मैं इनको धूप में रखता हूं और जब मैं बेयर हैंड से अपने नॉर्मल हाथों से इनको उठाता हूं तो स्टील की जो बॉल होती है शायद वो ज्यादा गर्म फील होगी। भाई धूप में कोयला पड़ा हुआ है बाहर, ऐसे सोच के देखो ना, गर्मियों की धूप एकदम चिमचिमाती हुई धूप, एक तरफ कोयला रखा हुआ है, एक तरफ रखी है स्टील की चमकदार एकदम शाइनिंग वाली बॉल, ठीक है। तो दोनों को बाहर रख दिया जाए। अब तुमसे बोला जाए कि भैया दिन के दो तीन बजे बढ़िया चमकती धूप होती है गर्मियों में, कोयला उठा के लाना और स्टील की बॉल उठा के लानी है, तुम क्या उठा के लाओगे उस टाइम पे? एक तरफ कोयला रख दिया, एक तरफ हमने स्टील की बॉल रख दी, चमकती हुई एकदम स्टील की बॉल, ऐसे नहीं कोई भी, चमकती हुई एकदम शाइनिंग स्टील बॉल होना चाहिए भाई। अब क्या हुआ, दिन में आपने पूरे दिन का रखा उसको बढ़िया, दिन में तीन बजे करीब आपसे बोला जाए, तीन चार बजे करीब कि जाओ भाई उठा के लाओ, तो क्या उठा के लाओगे, चारकोल उठाओगे या फिर स्टील की बॉल उठाओगे? नो डाउट सर हम उठाएँगे चारकोल को। द रीजन इज बीइंग, देखिए steel being a good conductor of heat, वो क्या करेगा, हीट को कंडक्ट करेगा आपकी बॉडी के थ्रू। आप वो क्या करेगा भाई, जैसे आप उस स्टील के बॉल को टच करोगे, टेम्परेचर डिफरेंस हुआ, आपने बॉडी को टच किया, कंडक्शन के थ्रू वो हीट का ट्रांसफर करेगा और उसकी वजह से आपका हाथ जल जाएगा। इतना ज्यादा भी नहीं जलेगा, ये मत सोचना कि सर एकदम ये मतलब हड्डियाँ वगैरह दिख जाएगी क्या, नहीं जल जाता ना भाई। तुम खुद सोचो, तुम जब गर्मियों के टाइम पे गाड़ी कहीं धूप में खड़ी कर दो और उसके बाद आके सीट के ऊपर बैठ जाओ तो हाल क्या होता है तुम सब जानते हो ये बात तो अच्छे से, है ना भाई। तुम्हारी स्कूटी बाइक वगैरह को धूप में खड़ा कर दो और एक दो घंटे बाद आके जब उस पर बैठोगे तो क्या हाल होता है तुम समझते हो ये तो अच्छे से, है ना। तो वही चीज हो रही है, वही चीज हो रही है कि ऐसे ही अगर हम वहाँ पे स्टील की उस बॉल को उठाते हैं तो स्टील की जो ये बॉल है being a good conductor of heat, वो हीट को कंडक्ट करेगा। अब आपने बॉल को टच कर लिया है तो टच करना मतलब कंडक्शन के थ्रू वो हीट को क्या करेगा, कंडक्ट करेगा, जिसकी वजह से आपको वो ज्यादा गर्म लगेगी as compare to the charcoal. तो यहाँ पे यही इसका वजह होती है कि if both are picked by the bare hands the steel will be felt hotter than the charcoal because steel is a good conductor as compare to the charcoal. मतलब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि चारकोल नहीं है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि चारकोल नहीं होगा, स्टील भी होता है भाई, स्टील ज्यादा अच्छे से कंडक्ट करता है।
ठीक है, तो स्टील के केस में वो ज्यादा अच्छे से कंडक्ट कर देता है, इसीलिए स्टील के केस में वो जो हीट होती है वो हमें ज्यादा फील होती है। ठीक है, नाउ अब सेकंड पॉइंट ये होता है कि भाई अब अगर इन दोनों को उठा के हम एकदम ठंडे से चैम्बर में रख दें, फ्रिज में रख दें, दोनों को उठा के फ्रिज में रख दिया जाए, है ना, यही है ना भाई, कोल्ड चैम्बर में रखना है तो फ्रिज में रख दो, तो कौन जल्दी ठंडा हो जाएगा उस केस में, कौन जल्दी ठंडा होगा? तो साहब अगर मैं दोनों को उठा के फ्रिज में रख देता हूं तो चारकोल एक अच्छा एमीटर है, वो अच्छे रेडिएशंस को एमिट करता है, बढ़िया तरीके से कर देता है, है ना, उसका एमिशन ज्यादा है as compare to the steel ball. तो चारकोल का एमिशन ज्यादा है, it's a good emitter. Charcoal being a good emitter, वो ज्यादा अच्छे रेडिएशन, ज्यादा रेडिएशंस को एमिट करेगा, जिसकी वजह से वो कंपैरेटिवली जल्दी ठंडा हो जाएगा स्टील के रिस्पेक्ट में। पहले वाले को ऑप्शन क्या दिया सर? स्टील के थ्रू ज्यादा हीट का ट्रांसफर होने वाला है हमारी बॉडी में, जिसकी वजह से स्टील मुझे गर्म फील होगा एज कंपेयर टू द। मैं ये मना नहीं कर रहा हूं कि चारकोल से गर्म फील नहीं होगा, ये नहीं बोल रहा हूं कि चारकोल को उठा के तुम खेल लोगे उससे, वो भी गर्म होगा, लेकिन स्टील की बॉल ज्यादा गर्म होगी उससे। ठीक है, तो अगर आपने स्टील की बॉल को और चारकोल को धूप में रख दिया बहुत देर के लिए और जाके अब उठाओगे तो चारकोल भी गर्म है, स्टील की बॉल भी गर्म है, लेकिन ज्यादा गर्म कौन है? स्टील की बॉल है, उससे ज्यादा हीट का ट्रांसफर होगा हमारी बॉडी में। ठीक है, तो स्टील की बॉल से हमारे बॉडी में मोर heat transfer हो जाएगा, ज्यादा हीट का ट्रांसफर होगा, ज्यादा हीट का ट्रांसफर हमारी बॉडी में होगा, इसकी वजह से हमें ज्यादा गर्म ये लगेगा। सेकेंडली यहां पे इसका जवाब दे देना, charcoal being a good emitter, being a good emitter emits more radiations, that's why it loses heat more, that's why it cools, uh, loses heat, it lose heat faster. ठीक है भाई, तो ये दो ऑप्शन रहेंगे इसमें, ये दो ऑप्शन रहेंगे। देखिए भाई, स्टील भी उतनी हीट एब्जॉर्ब कर रहा है जितना चारकोल कर रहा है, ऐसा नहीं बोलूंगा कि स्टील ज्यादा एब्जॉर्ब कर रहा है, बस ये है कि दोनों का सिचुएशन डिफरेंस समझो।
दोनों में सिचुएशन का डिफरेंस समझो, आप ऐसे समझो इसको, एक तरफ लकड़ी है जो आग में डाल के रखी है, एक तरफ लोहा है जो आग में डाल के रखा हुआ है, लेकिन हम किसको छू सकते हैं? लकड़ी को छू सकते हैं, लोहे को छू नहीं सकते। दोनों को आपने सेम टेम्परेचर पे रखा, दोनों को आपने सेम टेम्परेचर पे रखा है। मैं यही डिफरेंस समझा रहा हूं, यहां पे भी ऐसी ही कहानी है। लोहे को भी आपने आग में डाला, लकड़ी को भी आग में डाला, दोनों 100 डिग्री टेम्परेचर पे रखे हुए हैं। हम टच कर सकते हैं लकड़ी को एक बारी के लिए, लोहा टच करना it's not possible for me, लेकिन फिर भी लकड़ी को ऐसे होल्ड करना मैं एक बार सोच सकता हूं। द रीजन इज बीइंग कि वहां पे हीट इतनी ज्यादा कंडक्ट नहीं करेगा जितना कि वो लोहा कर देगा। इसीलिए यहां पे भी वही हो रहा है, चारकोल भी गर्म है। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि चारकोल गर्म ही नहीं होगा, मैं ऐसा भी नहीं बोल रहा हूं, गर्म वो भी होगा, लेकिन स्टील की बॉल जो है वो ज्यादा कंडक्ट कर रही है हीट को, जिसकी वजह से जैसे मैं उसको टच करूंगा तो ज्यादा हीट को कंडक्ट करेगा as compare to the charcoal. Steel की बॉल क्या करने वाली है? ज्यादा हीट को कंडक्ट करेगी as compare to the charcoal, जिसकी वजह से, जिसकी वजह से वो मुझे ज्यादा गर्म लगेगा। तो भाई स्टील की बॉल जो है वो हमारी बॉडी में ज्यादा हीट का ट्रांसफर कर देगी और यही वजह है भाई कि हमें वो ज्यादा गर्म लगती है। सेकेंडली, अगर आप दोनों को फ्रिज में रख दो तो कौन जल्दी ठंडा होगा? फ्रिज में रख दोगे तो चारकोल जल्दी ठंडा होता है। द रीजन इज बीइंग कि चारकोल एक, एक अच्छा एमीटर है भाई, एमिट करता है ज्यादा रेडिएशंस को, जिसकी वजह से क्या होगा भाई, एक अच्छा एमीटर है। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं स्टील एमिट नहीं करेगा, फिर से ये बात समझो, बात को कंपैरिजन हो रहा है दोनों के बीच में। यहां पे किसी भी पॉइंट पे ये नहीं बोला जा रहा कि दूसरा वो काम नहीं करेगा, अरे स्टील भी करता है एमिट, स्टील भी एमिट करेगा, लेकिन चारकोल कुछ अच्छा है, कुछ, कुछ तो बात है उसमें सर, है ना, चारकोल में कुछ तो बात है जो कि स्टील में नहीं थी। तो यही वजह है कि चारकोल कंपैरेटिवली, कंपैरेटिवली क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि दोनों में कंपैरिजन हो रहा है सिर्फ, है ना, तो चारकोल ज्यादा बेटर है as compare to the steel ball. तो भाई ये वाला क्वेश्चन भी छाप लो जल्दी से, और उम्मीद करता हूं आपको बातें समझ आ रही होगी। क्वेश्चन नंबर 4 कंप्लीट हो चुका है भाई साहब। तो इसके ऑप्शन सी और डी, हाँ ये हमारे सही ऑप्शन होंगे। हो गया भैया, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 कंप्लीट हो चुका है, क्वेश्चन नंबर 5 की ओर आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 हमसे कहता है a heated body emits radiation which has the maximum intensity near the frequency. भैया मैक्सिमम इंटेंसिटी इस फ्रीक्वेंसी पे मिल रही है अपने को, मैक्सिमम इंटेंसिटी इस फ्रीक्वेंसी पे मिल रही है। अब मैंने क्या बोला, द emissivity, emissivity of the material 0.5 होगा and if the absolute temperature of the body is doubled, भाई बॉडी के एब्सोल्यूट टेम्परेचर को अगर मैं बढ़ा दूं तो उस केस में क्या होगा। एक बॉडी को हीट कर रहे हैं, बॉडी को हीट किया तो बॉडी रेडिएशंस को एमिट करता है, नो डाउट सही है बात सर, बिल्कुल सही बात है। जब वो रेडिएशंस एमिट करता है तो कोई पर्टिकुलर इंटेंसिटी का जो रेडिएशन होगा वो बहुत ज्यादा एमिट कर रहा है, वो एमिट कर रहा है रेडिएशन जिसकी मैक्सिमम इंटेंसिटी इस फ्रीक्वेंसी पे मिलने वाली है मुझे।
मैक्सिमम इंटेंसिटी की जो रेडिएशन एमिट कर रहा है उसकी फ्रीक्वेंसी ये है। एमिसिविटी दे दी है मटेरियल का और बोला गया है कि अब मैं बॉडी के एब्सोल्यूट टेम्परेचर को, जो अभी हमारे पास टेम्परेचर था, क्योंकि हीटेड बॉडी बोला है बेटा, हीटेड बॉडी का मतलब कि बॉडी को आपने हीट करा है उसके बाद वो रेडिएशन एमिट कर रहा है, जिसके लिए बोला गया है कि मैक्सिमम इंटेंसिटी इस फ्रीक्वेंसी के करीब मिलने वाली है मुझे। एमिसिविटी दे दिया और अब बोला कि जिस बॉडी से रेडिएशन एमिट हो रहे थे उसके टेम्परेचर को डबल कर दिया जाए। टेम्परेचर को डबल कर दिया जाए तो क्या होगा, मैक्सिमम इंटेंसिटी जो होगी वो हो जाएगी फ्रीक्वेंसी टू we not पे। Maximum intensity of radiation will be near the frequency V naught by two. The total energy emitted will increase by a factor of 16. The total energy emitted will increase by a factor of 8. दो अलग अलग कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है। पहले के दो ऑप्शन एक अलग कॉन्सेप्ट पे है, बाद के दो ऑप्शन अलग कॉन्सेप्ट पे है। पहले के दो ऑप्शंस जो हैं वो आपसे सिर्फ ये पूछ रहे हैं कि एब्सोल्यूट टेम्परेचर का फ्रीक्वेंसी के साथ क्या रिश्ता है। भाई पहले के दो ऑप्शन शायद यही बोल रहे हैं आपसे कि वो जो मैक्सिमम इंटेंसिटी जिस फ्रीक्वेंसी पे मिल रही थी, मैक्सिमम इंटेंसिटी जिस फ्रीक्वेंसी पे मिल रही थी उसका एब्सोल्यूट टेम्परेचर के साथ कोई रिश्ता है कि नहीं है, ये बताओ पहली बात तो। और अगर रिश्ता है तो वो किस टाइप का है। दूसरी बात, फिर वो टोटल एनर्जी एमिटेड पे आ गई है। Total energy emitted Stefan's law से हम बातें करते थे, तो वहाँ पे टेम्परेचर के साथ टोटल एनर्जी जो एमिट हो रही है उसका कोई रिश्ता है कि नहीं है, वो भी आपको विचार करना है। दो अलग-अलग लॉज लगेंगे इस सेम क्वेश्चन में जिनके बेसिस पे आपके आंसर्स आएँगे। तो सोच लो भाई क्या आंसर बन सकता है, विचार करो सभी लोग। हो गया भाई, चलिए। अच्छा, आपने वीन्स का डिस्प्लेसमेंट लॉ तो पढ़ा ही होगा। सो फ्रॉम स्पेलिंग देख लेना यार, कभी कभार गलत लिख देता हूँ मैं। Maximum frequency, oh sorry, maximum intensity जहाँ पे मिलती है उसकी फ्रीक्वेंसी दिखाने के लिए हमने wavelength into T is equals to constant किया है। यही है शायद अपने पास वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ। वेवलेंथ को लिखते हैं speed upon frequency into T is constant. So basically यहाँ पे टी अपॉन फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट हो जाएगा, टी अपॉन फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट होगा। टी बोले तो टेम्परेचर, टी बोले तो absolute temperature of the body. तो यहाँ से इनिशियल टेम्परेचर अपॉन फ्रीक्वेंसी बराबर हो जाएगा फाइनल टेम्परेचर अपॉन फाइनल वाली फ्रीक्वेंसी। तो फाइनल वाली फ्रीक्वेंसी को मैंने न्यू डैश की जगह, चलो फाइनल वाली फ्रीक्वेंसी ऐसे ही लिख देते हैं। क्वेश्चन में बोला गया है कि जो फाइनल वाला टेम्परेचर है वो इनिशियल वाले टेम्परेचर का दुगना है, यही बोला है। If the absolute temperature of the body is doubled, यानी कि अगर आप एब्सोल्यूट टेम्परेचर को डबल कर देते हो, फाइनल टेम्परेचर को 2 टाइम्स ऑफ द इनिशियल कर देते हो, तो ये कैसा बनेगा? अगले पेज पे कर ले इसको सॉल्व।
Since T initial divided by frequency थी ये, टी फाइनल अपॉन फ्रीक्वेंसी है ये। इनिशियल की जगह टी लिख दीजिए, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी को न्यू नॉट लिख देते हैं, यहाँ पे two T divided by final frequency. T से टी खत्म हो जाएगा और फाइनल फ्रीक्वेंसी हो जाएगी two times of the initial frequency. यानी कि अगर टेम्परेचर को डबल किया है तो फ्रीक्वेंसी भी डबल हो जाएगी। अगर आपने एब्सोल्यूट टेम्परेचर को डबल किया है तो फ्रीक्वेंसी भी डबल हो जाएगी। ऑप्शन ए हमारा सही है। अब बी गलत हो गया, हाँ सर बी गलत हो चुका है। अब अगर ए ऑप्शन सही है तो बी गलत है। अब वही बात सी और डी में कौन सा होगा? तो टोटल एनर्जी एमिटेड कहां से आएगा? ये टोटल एनर्जी एमिटेड ये कहां से आएगा साहब? ये आता है फ्रॉम द स्टीफन्स लॉ। वैसे तो स्टीफन्स बोल्ट्जमान लॉ है वैसे हमारे पास। तो चलिए भाई थोड़ा सा शॉर्ट टर्म में समझते हैं कि यहां पे डेल्टा क्यू बाय, देखिए वो यही था, U is equals to sigma A T का पावर फोर। याद आ रहा है कुछ? किसी भी ब्लैक बॉडी के लिए बात करी थी हम लोगों ने। तो ये एनर्जी है जो कि एमिट हो रही है, तो it is proportional to T का power four. This is the energy जो कि एमिट हो रही है, it is proportional to T का पावर फोर। टेम्परेचर को डबल कर दिया, यानी कि U initial upon U final करोगे तो ये आ जाएगा टी इनिशियल का पावर फोर अपॉन टी फाइनल का पावर फोर। यहां तक बढ़िया चल रही कहानी। You initial को तो हम लिख लेते हैं U initial divided by U final. Initial temperature को टी लिखा, फाइनल टेम्परेचर को टू टी और इस पूरे का पावर फोर, क्योंकि देखिए भाई ये बात सही है, इसका भी पावर फोर है, इसका भी पावर फोर है, तो टी इनिशियल, इसको लिखने का तरीका क्या हो सकता है, T initial upon T final का whole power four, T initial upon T final का होल पावर फोर ये हो जाएगा। So U initial upon U final T upon two T का होल पावर फोर होता है। तो देखिए जरा टी से तो टी कट जाएगा और वन अपॉन टू का पावर फोर कितना होता है भाई, सिक्सटीन। सो सॉल्व करने पे हमें जो मिलता है वो ये मिलता है कि यू फाइनल जो है that will be sixteen times of the U initial है। तो कितने के फैक्टर से बड़ा है, सोलह के फैक्टर से। तो एनर्जी कितने के फैक्टर से बड़ी है, तो साहब एनर्जी जो एमिट हो रही है it increases by a factor of sixteen. The energy emitted will increase by a factor of कितना, देख रहे हो वहां पे सोलह। तो ये आपका आंसर। तो ये कहानी है क्वेश्चन नंबर फाइव की, उम्मीद करता हूं आपको समझ आ रही होगी। बाकी छाप लो जल्दी से, फिर हम आगे बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की ओर। फटाफट से नोट कर लो यार सभी लोग।
हो गया, कर लिया नोट, ये सारी बातें लिख ली। अच्छा इधर आओ जल्दी से, ये भी लिखो, ये सारी बातें लिखो। डन, चलिए भाई बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर 5 कंप्लीट हो चुका है। So now let's move on to the question number 6। Question 6 क्या कह रहा है हमसे कि एक सॉलिड स्फीयर है और एक हॉलो स्फीयर है। दो स्फीयर की कहानी है साहब, एक है सॉलिड स्फीयर, एक है हॉलो स्फीयर। सेम मटेरियल से बने हुए हैं, इक्वल रेडियस है, इनको हीट किया to the same temperature. Same material के है, इक्वल रेडियस है और सेम टेम्परेचर पे हमने इनको हीट किया है। पहला ऑप्शन बोलता है कि दोनों एमिट करते हैं equal amount of radiations per unit time in the beginning. Both will absorb equal amount of radiation from the surrounding in the beginning. The initial rate of cooling will be same for the two sphere. The two sphere will have equal temperature at any instant. क्या कहते हो तुम लोग इसके से? साहब एक है सॉलिड स्फीयर, एक है हॉलो स्फीयर, दोनों का रेडियस सेम है, दोनों का मटेरियल सेम है। तो इस केस में अगर आप दोनों का सेम टेम्परेचर राइज कर रहे हो, दोनों को बराबर हीट कर रहे हो, तो देखो जब किसी बॉडी को आप हीट करते हो तो उसका टेम्परेचर बढ़ जाता है। तो साहब हमने जब इसको हीट किया, ये है सॉलिड, और जब हमने इसको हीट किया जो कि है हॉलो, बराबर है, सब कुछ सेम है, सब मटेरियल भी सेम है, रेडियस भी सेम है, सेम टेम्परेचर पे हमने हीट किया, यानी कि अगर इसके लिए रेडियस है आर तो इसका भी रेडियस are है। इसका टेम्परेचर डिफरेंस अगर डेल्टा थीटा है तो इसका भी टेम्परेचर डिफरेंस डेल्टा थीटा हो जाएगा। तो जब आप इसको हीट करते हो साहब थ्रू द सेम टेम्परेचर, तो सेम मटेरियल होने के कारण अब सीधी सी बात है भाई, ये रेडिएशंस को एमिट करेगा क्योंकि इसका टेम्परेचर बढ़ चुका है, टेम्परेचर इंक्रीज हो चुका है, जिसकी वजह से ये क्या करेगा, रेडिएशंस को एमिट करेगा। सब कुछ फैक्टर सेम है तो सेम रेडिएशंस को ये एमिट करते हैं। So same amount of radiations, तो same amount of radiations emit होंगे और सेम अमाउंट ऑफ रेडिएशंस को ही एब्जॉर्ब किया जाएगा। तो सेम अमाउंट ऑफ रेडिएशंस को एमिट किया जा रहा है, सेम अमाउंट ऑफ रेडिएशंस को एब्जॉर्ब भी किया जा रहा है, ठीक है। सेम सब कुछ, सारे फैक्टर्स जब इनके सेम आ जाते हैं तो सारे फैक्टर सेम होने की वजह से ये वाली कहानी हम बोलते हैं। तो ऑप्शन ए और ऑप्शन बी ये बात कह रहे हैं, ठीक है। क्लियर रहेगा सभी को, कोई दिक्कत तो नहीं? छाप लो जल्दी से।
अच्छा ये किस बेसिस पे बता रहे ये पता है ना तुम लोगों को? अरे भाई U is equals to sigma A T का पावर फोर माइनस टी नॉट का पावर फोर, याद आ रहा है कुछ ऐसा फॉर्मूला याद आ रहा है? मटीरियल सेम, एरिया भी सेम, टेम्परेचर भी सेम, इनिशियल वाला फाइनल वाला, सराउंडिंग का टेम्परेचर भी सेम, जिसकी वजह से जो अमाउंट ऑफ रेडिएशन ये एमिट कर रहे हैं या जो अमाउंट ऑफ रेडिएशन ये एब्जॉर्ब कर रहे हैं वो भी सेम हो जाएगा। है ना सिंपल सी बात, कोई रॉकेट साइंस नहीं था। तो बस ये है कहानी क्वेश्चन नंबर सिक्स की। उम्मीद करता हूं आपको समझ आ गया होगा, बाकी छाप भी लिया होगा तुम लोगों ने, ठीक है। तो चलिए भैया आगे बढ़ते हैं <clears throat> और करते हैं खत्म इस पार्ट को। देखिए भाई objective ii में छह ही सवाल थे, छह के छह सवाल हमने कर दिए हैं। कुछ नहीं कॉन्सेप्ट पता है तो आपको सारे ऑप्शन एक बार चेक करके बस ये चेक करना है कि कौन कौन से ऑप्शंस करेक्ट है। बाकी भाई किसी भी क्वेश्चन में कोई भी समस्या अगर तुम्हें लग रही है तो उसको प्लीज कमेंट सेक्शन में लिख देना, सो that मैं और मेरी टीम आपकी हेल्प कर सकेगी आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में। इसके अलावा अगर आपको वीडियो दोबारा देखनी है तो आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट यानी कि www.magnetbrains.com पे आइए, क्योंकि यहाँ पे ये सारी वीडियोस आपको चैप्टर वाइज अरेंज की हुई मिल जाएगी। साथ ही साथ ये सारी वीडियोस आपके लिए एब्सोल्युटली फ्री भी होगी। तो किसी भी वीडियो को कितने बार भी देखो, Magnet Brains को इससे कोई समस्या नहीं होगी। बाकी अपने दोस्तों तक ये बातें फैला देना कि भाई Magnet Brains is the only platform जो कि फ्री में क्वालिटी ऑफ एजुकेशन दे रहा है, तो आके ज्वाइन जरूर कर ले, ठीक है। और अगली जो सेशन में हम बात करेंगे वो होगा एक्सरसाइजेस की, जहां पे न्यूमेरिकल अप्रोचेस हमारे पास आएंगी। तो देखेंगे भाई न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करना भी हमें आना चाहिए, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसे ही क्वेश्चन हमें एग्जाम में मिलते भी हैं। तो मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट।